हेलो फैमली नमश्कार कैसे हैं आप सब सो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ जैसे कि जो वर्किंग भीमन है वो जादा लॉंग टाइम तक बच्चे को दूद नहीं पिला सकती अपना दूद ब्रेस्ट फीड लेकिन कैसी भी कंडिशन हो मिक्स कटना रॉमाएं बंटा सक्टीन को दो साल कराया उसके बात च्ब्र माइल दिशाए अब क्या हुता है कि बंछे को ब्रैस्ट फीड कर दब अगर पर Bul dare नहीं कर रहे हैं तो बच्चे कोम कराना होता है मतलई सब लगता तो धीरे धीरे क्या होता है कि हम चाते हैं कि फिर ब्रेश्ट फीट छोड़ा दिया जाए जिसे कि थोड़ा टेंशन फ्री बाहर जा सकें यह नहीं बच्चा बार बार ब्रेश्ट फीट की डिमांड कर रहा है तो हर मां सोचने लगते हैं कि अब बच्चे का ब्रेश्ट यह कोई दिखकत नहीं उसके बाद बच्चे का दूद्ध आपको छुड़ाने के लिए चाहिए या फिर आप एक साल बाद भी बच्चे का दूद्ध छोड़ा सकती है डिपेंड आपके कमफ़र्ट पर करता है कि आप कब तक बच्ची को दूद्ध पिला सकती है तो आप जै फिर बच्चा उस चीज को छोड़ना चाहते ही लुए को पशन लुए करते हैं क्योंकि से क्रेश हैनल paisk dic न्यूटिशन की जरूद पढ़ने लगती है जो कि उपरी खाना से ही उसके पूरे होते हैं तो फिर बच्चे को इस कंडिशन में ब्रेस्ट फीट छोड़ाना कंपलसरी हो जाता है तो फ्रेंड्स कैसे आप अपने बच्चे का बिल्कुल ईजीली सिंपली तरीके से देखें और चैनल को जरू सब्सक्राइब करने इसी तरीके के और भी वीडियो देखने के लिए चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले एक मां को ब्रेस्ट फीट छोड़ाने के लिए क्या करना होता है थोड़ा सा अपनी मन को कठोर बनाना पड़ता है क्योंकि बच्चा करेगा ब्रेस्ट फीट की बार बार आपसे और आप उसको मना करेंगी बच्चा रोएगा भी तो इसी लिए आपको थोड़ा सा कठोर बनना है बच्चा रोता है डिमांड करता है बार बार तो आपको कमजोर नहीं पड़ना है दूसरी बात एकदम से बच्चे का आपको ब ब्रेश्ट फीट छोड़वाने की आदर डालनी है धीरे धीरे ही बच्चा आपका ब्रेश्ट फीट छोड़ेगा ठीक है एकदम से नहीं छोड़ देगा कि एक ही दिन में उसने छोड़ दिया और सब कुछ वह उपर का खाने लगा है आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा धीरे धीरे ही ट्राय करना पड़ेगा अगर एकदम से बच्चे का ब्रेश्ट फीट छुड़वा देती है दूप प्लाना बंद कर देती है तो बच्चे क्या होगा चिड़चड़ा हो जाएगा बहुत ज्यादा और रोएगा और क्या होगा बच्चा कमझोर भी हो है बच्चे को जैसे की दल्या खिचडी बिस्केट इसकेट बच्चा खाता रहता है दिन भर करें से सिक्समाथ प्लस बेबी हो जाता है तो आप बच्चे को थोड़ी वोड़ी रोटी ऐसे इस तरीके से मैश करके भी रोटी खिला सकती है कोई भी बिना मिर्च वाली सबजी विगर आपने बनाई रोटी में हलका टच करके वह भी खिला सकती है तो बच्चे को धीरे धीरे खाने की आप आदत डालें तो बच्चे क्या करेगा दिन में कुछ ना-कुछ खाता पीता रहेगा तो बच्चे का पेट भरा रहेगा फिर वह आपसे ब्रेश्ट फीट की ड दलिया पसंद करता है, ओट्स पसंद करता है, कोई भी चीज ऐसी जो बच्चा पसंद करता है, उसको तुरंथ वो खिला दीजे, जब भी उसको भूक लगती है, तो आप बच्चे को सूजी का हलवा बना के खिलाईए, बच्चा बहुत पसंद करता है, तो इन चीजों में ब पॉरी रात आप फिर फोड़ी थोड़ी टाइम में बच्चे को जब डिमांड करें बेबी, तो फिर आप पिला सकते हैं, धीक है, लेकिन दिन में आप इस तरीके से बच्चे का प्रेश्फीर चुडवाएंगे ला है तो फिर भीज़ा करता सियर्ले खाना पजान के तो उसका पेट भर किया उद्स प्रेट का उब्चेशन सोुएग它 बच्ची को भूख नहीं लगेगी ऐसे धीरे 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 करके बच्चे का breastfeed अपने आपी छूट जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा सेम ऐसे मैंने भी अपनाया मैंने अपने बच्चों का दौनों का breastfeed अचानक से नहीं छुड़वाया इसी तरीके से किया दिन में demand की बच्चों ने तो मैंने उनका पेट भरा अच्छे से रात में थोड़े धीरे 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 रात में भी छूट गया लेकिन बिलकुल से बंद आपको नहीं करना है कि इससे बच्चा फिर बीमार पढ़ सकता है बच्चा कमजोर हो सकता है ठीक है तो आप इस तरीके से अपना सकते हैं साथ में जैसे कि बच्चा जादा ही demand कर रहा है रुकी नहीं रहा है बार बार आपसे breastfeed मांगता है तो पसंद चीजें आप अपने निपल पर लगा के रखें तो इससे भी बच्चा breast milk से दूर होता जाता है जैसे कि मेरे बच्चों को नफरत थी दवाईयों से तो अपने निपल पर में दवाई लगा लिया करती थी कोई सी भी जो ज़्यादा कडवी बाली होती थी तो बस फि अगर जल से जल बच्चों का दूद प्लाना छुडवा सकते हैं एक एज के बाद चलिए फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं आप सबसे अगले वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखिए बाबाई थैंक्यू